नमस्कार, स्वागत है आपका MP News में। मैं हूं आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। चौथी बार सत्ता पर काबिज होने के लिए सीएम Shivraj Singh Chouhan तरह तरह के जतन कर रहे हैं। ऐसे में सागर पहुंचे सीएम Shivraj Singh Chouhan ने बड़ी घोषणाएं की हैं। घोषणाएं कुछ ऐसी कि जनता को साधने में कहीं कोई कोर कसर यहां पर सीएम Shivraj Singh Chouhan नहीं कर रहे हैं। साथ ही आचार संहिता लगने वाली है। ऐसे में पूरी कोशिश है सीएम शिवराज की कि कहीं ना कहीं इतने वो जतन कर लें, इतने वो जो है जनता को साध लें कि चौथी बार सत्ता पर काबिज बीजेपी सरकार ही हो मध्य प्रदेश में। इसको लेकर दो बड़ी घोषणाएं की है। सबसे पहले MP News के संवाददाता संदीप हमारे साथ फोन लाइन हमारे साथ जुड़ गए हैं। संदीप, आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो गौ मंत्रालय बनाने की घोषणा यहाँ पर सीएम Shivraj Singh Chouhan ने की है, क्या इसके पीछे की जानकारी निकलकर सामने आ रही है?
जी हाँ दिव्या जी, मैं बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ने गो मंत्रालय बनाने की घोषणा की है, इसे देखकर एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मध्य प्रदेश में अब गो पर सियासत शुरू होने लग गई, या कहा जा सकता है कि गाय पर सियासत शुरू होने लग गई। क्योंकि पिछले दिनों हमने देखने में आया था कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने बात कही थी कमलनाथ ने कि कांग्रेस की सरकार बनती है तो हर गाँव में गौशाला बनाई जाएगी। तो इसी बीच अब मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ने भी गो मंत्रालय बनाने की घोषणा करके एक बड़ा सियासी दाव खेला है, या फिर कह सकते हैं कि खुद को भी गाय हितैषी बताने की कोशिश की है। क्योंकि जिस तरीके से तमाम तरह के हिंदू धर्म के लोग और जिस तरीके से साधु संत लोग गाय की सुरक्षा को लेकर तमाम तरह की मांगे करते आए, उसे देखते हुए Shivraj Singh Chouhan की एक गो मंत्रालय बनाने की घोषणा कहीं ना कहीं एक बड़ा सियासी कदम साबित होगी और यह उन लोगों की नाराजगी दूर करने के लिए भी अहम साबित होगी जो गाय के संरक्षण के लिए तमाम तमाम तरह की मांगे करते आए हुए। तो एक तरीके से कहा जा सकता है कि गाय पर सियासत हो चली है मध्य प्रदेश में और भाजपा ने चुनाव से पहले एक बड़ा सियासी दाव खेला है।
बिल्कुल ठीक बात है। ऐसे में गाय को बचाने निकले हैं अब यहाँ पर सीएम Shivraj Singh Chouhan. देखने वाली बात होगी कि गौ मंत्रालय बनता कब है, क्योंकि कोशिश तो यहाँ पर यह है कि चुनाव से पहले यहाँ पर सीएम Shivraj Singh Chouhan गौ मंत्रालय बना दे। अगली जो घोषणा उन्होंने की है संदीप की, जो किसान है उनको पर क्विंटल सोयाबीन पर 200 रुपए का वो बोनस देंगे। क्या किसानों को साथ पाएंगे इस लालच के साथ?
जी हाँ, निश्चित तौर पर जिस तरीके से मध्य प्रदेश में शिवराज सरकार के खिलाफ किसानों की नाराज़गी देखी जा रही है, तमाम तरह की नाराज़गी अभी सामने आने आने लगी है। जिस तरीके से सोयाबीन की फसल निकलना शुरू ही नहीं हुई है कि indore में एक मामला आया था कि जहां पर किसानों ने फसल के दाम को लेकर कई बड़ा हंगामा किया था, तो ऐसे में और भी कई जगहों से फसलों के दाम को लेकर हंगामा हो रहा है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं सीएम शिवराज सिंह ने किसानों की नाराज़गी को ध्यान में रखते हुए ऐलान किया है कि अब जो सोयाबीन के दाम होंगे उनमें जो भी दाम अगर मंडियों में बिकता है, किसान अपनी फसल को बेचता है, उसे अब एक्स्ट्रा शिवराज सरकार उन दामों में किसानों को पाँच सौ रुपये का बोनस देगी। यह कहा जा सकता है कि प्रत्येक क्विंटल पर जो है भाजपा सरकार अब किसानों को पाँच सौ रुपये का बोनस उनके खाते में डालेगी। तो एक तरीके से विधानसभा चुनाव के मद्देनजर शिवराज सरकार का ये किसानों की नाराजगी दूर करने के लिए एक बड़ी घोषणा है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि पिछले दिनों में उन्होंने किसानों की नाराजगी दूर करने के लिए कई घोषणाएं की थी। ऐसे में आचार संहिता नज़दीक है, आचार संहिता कभी भी लग सकती है, तो कहीं ना कहीं वह किसान की नाराजगी और आगे ना बढ़ने बढ़ पाए, इसे देखते हुए उन्होंने ये घोषणा बड़ी की है।
बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पर दो बड़ी घोषणाएं सीएम शिवराज ने की है सागर में, जहाँ पहली गायों की रक्षा को लेकर कहीं ना कहीं उन्होंने हिंदू धर्म को यहाँ पर खुश होने का एक मौका दिया है जिससे कि गायों की रक्षा हो पाए, तो वहीं दूसरी जो उन्होंने किसानों को खुश करने के लिए बड़ी बोनस की यहाँ पर बात की है। तो ऐसे में आचार संहिता लगने वाली है संदीप, और उसी के साथ में यहाँ पर घोषणाओं पर घोषणाएं, क्या ऐसा नहीं लगता कि सीएम Shivraj Singh Chouhan थोड़े से डरे हुए हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि अगर घोषणाएं नहीं की तो मेरे अपने ही मुझसे रूठ जाएंगे और चौथी बार सत्ता पर काबिज होने का सपना कहीं अधूरा ना रह जाए?
जी हाँ दिव्या जी, जिस तरीके से प्रदेश का माहौल बन रहा है, जिस जिस तरीके से सियासी पारा बढ़ा हुआ है और जिस तरीके से पूरा जो प्रदेश का माहौल है कांग्रेस के पक्ष में जाता हुआ दिखाई दे रहा है, उससे कहीं ना कहीं एक तरीके से Shivraj Singh Chouhan के चेहरे पर एक डर का माहौल तो देखा ही जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से वो घोषणाएं कर घोषणाओं पर घोषणाएं करते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आचार संहिता लगने से पहले मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan वो सारी घोषणाएं करते जिससे कि ना सिर्फ वो किसानों के बल्कि सूबे के हर एक आम व्यक्ति को साध सके। तो कहा जा सकता है कि विधानसभा चुनाव के मद्देनजर और मध्य प्रदेश में भाजपा की चौथी पारी और अपने चेहरे के दम पर हैट्रिक लगाने के लिए Shivraj Singh Chouhan तमाम वो जतन कर रहे हैं मध्य प्रदेश में, जिससे कि वो ना सिर्फ सत्ता पर काबिज हो सके बल्कि एक बार फिर मध्य प्रदेश का राज सिंहासन और मध्य प्रदेश की सत्ता अपने सिर पर सजा सके।
बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ पर देखने वाली बात होगी कि जिस तरीके से अब सीएम Shivraj Singh Chouhan ने अपने कदम बढ़ाए हैं और हाथों में, दोनों हाथों में लड्डू की जगह उन्होंने घोषणाएं रख के जनता को वो देने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसे में क्या जनता उनकी घोषणाओं से खुश होती है? क्या जनता एक बार फिर उनको मुख्यमंत्री पद पर काबिज पाते हुए खुश होती है? देखने वाली बात होगी कि जनता इस बार किसको अपना मुख्यमंत्री चुनती है, कौन सी पार्टी को जो है अपना बनाती है। ऐसे में देखने वाली बात होगी। और वहीं ये भी देखने वाली बात होगी कि सीएम Shivraj Singh Chouhan की चुनाव के मद्देनजर आचार संहिता से पहले ये घोषणाएं क्या कमाल कर पाती है। संदीप जी, पूरी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आगे भी ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार बना हुआ है, आप देखते रहिए MP News. नमस्कार।